Hello, good evening, how are you all? So this is Himanshu Rajvanshi, welcome to Sort India. थोड़ा गला बैठ गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, सीबीएसई ने जारी कर दिया है आपके लिए सैंपल क्वेश्चन पेपर। यहां पर मैं आपको सैंपल क्वेश्चन पेपर यानी क्वेश्चन पेपर किस तरीके से आने वाला है वो आपको समझाने वाला हूं। तो बहुत ध्यान से हम लोग इस चीज को समझते चलेंगे, ठीक है। मुझे एक बार बता दो कि आप लोगों को मेरी आवाज अच्छे से आ रही है, आप लोग मेरे को अच्छे से देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, तो हम इसमें आगे की तरफ बढ़ना चालू करें, ठीक है। चलिए, हेलो प्रभात, हेलो रजत, दिख रहा हूं मैं आपको आराम से, वॉइस भी क्लियर होगी I believe. हूं मैं आपको आराम, यस यस, वॉइस भी क्लियर है। तो देखो, क्वेश्चन पेपर कुछ इस तरीके से आएगा आपका। साइंस के बारे में मैं बात कर रहा हूं, साइंस का क्वेश्चन पेपर है ये। स्क्रीन थोड़ी सी एनलार्ज करूं या इससे काफी काम चल रहा है? I think इससे अच्छे से काम चल जाएगा, पूरी चीजें क्लियरली दिखने वाली होंगी। यस, तो भाई देखो, सीधी सी एक बात, साइंस का ये कोड रहेगा आपका 086, ये आपका ऑफिशियल सीबीएसई का कोड है। 90 मिनट का पेपर रहने वाला। अब ये जनरल इंस्ट्रक्शन है, ये काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस बार पेपर का पैटर्न अलग हुआ है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात, पेपर में तीन सेक्शन है, ए बी सी, ए बी और सी, तीन सेक्शन होंगे। सेक्शन ए में 24 क्वेश्चन है, 24 क्वेश्चन होंगे सेक्शन ए में, और उसमें कोई से 20 क्वेश्चन करने हैं। तो 4 क्वेश्चंस का ऑप्शन आपको दिया गया है कि 24 में से कोई भी 20 आप कर लीजिए। सेक्शन बी ऐसे ही दिया है, इसमें भी 24 क्वेश्चन है, 24 क्वेश्चन है, और उसमें से भी कोई 20 आपको अटेम्प्ट करने हैं। इसके बाद सेक्शन, सेक्शन सी है जिसमें 12 क्वेश्चंस दिए हैं और इसमें से आपको कोई 10 क्वेश्चन, कोई any, any 10 questions you need to attempt. सभी क्वेश्चंस की जो वेटेज रहेगी वो इक्वल मार्क्स की रहने वाली है, ठीक है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पे मार्किंग स्कीम भी दी गई है, उसे भी मैं दिखा दूंगा एक बार। तो पहले हमें टाइप समझ लेते हैं कि किस टाइप से सीबीएसई क्वेश्चन पेपर हमें देने वाला है, तो इसको बहुत ध्यान से समझेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहां पर आप देखो, सेक्शन ए में 24 क्वेश्चन है, कोई 20 अटेम्प्ट करने हैं। तो देखो, नॉर्मल एमसीक्यू चल रहा है, Reema took 5 M L of lead nitrate. ये क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड भी कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया ऑलरेडी, वहां से डाउनलोड भी कर लोगे। यहां पर देखो आप किस तरीके से एक्सपेरिमेंट बेस्ड क्वेश्चन। अब मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने ऑलरेडी एमसीक्यू की प्रिपरेशन हम लोग कर रहे हैं। हमारे एमसीक्यू का जो सीरीज है वो ऑलरेडी चालू हो चुका है, आज तक हम 70 क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। हम 10, 15 या 20 क्वेश्चन नहीं करते, हमने ज्यादा ही क्वेश्चन करते हैं, ठीक। 70 क्वेश्चन मैं अभी तक आपको करा चुका हूं, बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चन हो चुके हैं। और वहां पे हमने picture based question, experiment based question भी लिए हैं, ठीक है। जो लोग, अ, ये सीरीज ज्वाइन करते हैं, अभी, अ, 7 बजे आज हमने क्लास लिया था तो वहां पे भी आपने ज्वाइन किया होगा तो आपको पता होगा। तो यहाँ पर देखो एक्सपेरिमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आया है, तो ये आपको नोट करके रखना है कि एक्सपेरिमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आ रहे हैं, एक्सपेरिमेंट्स में से क्वेश्चन आएंगे।
ठीक, उसके बाद देखो यहां पर इन्होंने क्या दे दिया, यहां पर इन्होंने फ्लो चार्ट दे दिया एक तरीके से, ठीक है। तो पूरे प्रोसेस का फ्लो चार्ट दे दिया कि मेटल को जब डाइल्यूट एचसीएल के साथ रिएक्ट कराया तो क्या निकला, एक मेटेलिक सॉल्ट बनेगा, एक गैस बनेगी। तो यहाँ रिएक्शन दे दी, फ्लो चार्ट की फॉर्म में क्या दे दी है, एक रिएक्शन दे दी है और फिर एक टेबल दे दी है, इसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। इस तरह के टेबल वाले क्वेश्चन भी ध्यान रखिएगा, जहां पर टेबल आ रही है वो भी हम ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहे हैं और आने वाले टाइम में करते रहेंगे, ठीक। इसके बाद देखो बैलेंस्ड केमिस्ट्री अभी तक हमने हालांकि किया नहीं है, केमिस्ट्री भी हम लोग करेंगे, फिजिक्स भी करेंगे, बायो भी हम फिनिश कर रहे हैं। बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, तो यहाँ पर देखो इक्वेशंस भी ले ली गई हैं और इनमें से करेक्ट इक्वेशन चूज करने के लिए बोला है। हालांकि बायोलॉजी में हमने काफी इक्वेशंस ले ली हैं, रेस्पिरेशन की, न्यूट्रिशन में की। यहाँ पर देखो ग्राफ बेस्ड भी क्वेश्चन आएंगे, तो आप ऐसा नहीं है कि ग्राफ को आप नजरअंदाज करें, आप अपनी तैयारी भैया अच्छे से करके चलना, ठीक। इसके बाद question number 6, in the reaction of iron and copper sulphate solution, ये कॉपर सल्फेट देखो यहां पर भी टेबल बेस्ड क्वेश्चन आ गया है, ठीक। तो आप अपना मेंटल सेट तैयार करते चलना। देखो फिर एक नॉर्मल एमसीक्यू आया, फिर टेबल की फॉर्म में एक एमसीक्यू आया, फिर नॉर्मल एमसीक्यू आया। अब देखो यहां पर फिर से डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है, तो बेटा यहां आप ध्यान रखिएगा, मेरी पेंसिल चलना थोड़ी सी बंद हो गई है। तो देखो डायग्राम्स पर भी बहुत ज्यादा ध्यान देना है, प्रोसेस तो आप कर ही रहे हैं, डायग्राम पर भी आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। हेलो माधव, ठीक, कि डायग्राम ऐसा नहीं है कि एमसीक्यू बेस्ड पेपर हो गया, ऑब्जेक्टिव हो गया तो डायग्राम नहीं आएंगे, भैया लेबलिंग के लिए आ सकता है, प्रोसेस पूछ सकता है, बहुत सारी चीजें। देखो इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे दिया है। फिर देखो एक और डायग्रामेटिक क्वेश्चन आ गया यहाँ पर, ठीक है, आज हमने किया ही था एक, ठीक है। Identify the option that indicates the correct enzyme that is secreted in the location. कौन सा एंजाइम सिक्रेट हो रहा है इस लोकेशन में, कुछ ऐसा ही मिलता जुलता हमने किया था कि भाई एंजाइम्स कौन कौन सा ऑर्गन सिक्रेट कर रहा है, मार्क कर दिया है, है ना। तो इस तरह के देखो क्वेश्चंस आ रहे हैं। Opening and closing of stomatal pore, देखो नॉर्मल एमसीक्यू आया, फिर से डायग्राम के बेस पर क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चंस भैया आ रहे हैं, आपको ध्यान रखना है, ये पिक्चर में आपको आइडेंटिफाई करना है। फिर से देखो आप सर्कुलेटरी सिस्टम, हार्ट से रिलेटेड फिर से एक डायग्राम का क्वेश्चन आ गया है। तो डायग्राम की बहुत वैल्यू है, स्पेशली लाइफ प्रोसेस चैप्टर में देखो आप 1 2 तीन, चार, चार आपको अभी तक क्वेश्चंस दिख चुके हैं जो डायग्रामेटिक बेस्ड आ चुके हैं। फिर देखो पांचवा क्वेश्चन एक और डायग्रामेटिक बेस्ड आया। तो चैप्टर लाइफ प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है इस वजह से कि इस पे डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चन आएगा। साथ ही साथ टेबल वाले क्वेश्चन, कॉलम जिसमें कॉलम मैच करने हैं, इस तरह के क्वेश्चंस भी आएंगे। लेबलिंग देखो, आज मैंने लेबलिंग वाला एक क्वेश्चन भी कराया था कॉलम मैचिंग का, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखो पिक्चर का एक और क्वेश्चन आपको फिजिक्स में देखने को मिलेगा। अब आप लाइट चैप्टर में सोच रहे होंगे कि भैया हम रे डायग्राम क्यों बना रहे हैं, रे डायग्राम की क्या जरूरत है। तो जो टीचर करा रहे हैं या जिन्होंने, जैसे हमने भी कराया है बच्चों को, हम रे डायग्राम्स अच्छे से बनवा रहे हैं। तो कन्वर्जिंग लेंस के जो कॉन्वेक्स लेंस है उससे देखो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन भी यहाँ पर है, ठीक। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू है, अच्छा है, ऐसा नहीं है कि सीबीएसई बिल्कुल हलवा परोस के आपके हाथ में देने वाला है। तो आपको एक डिटेल में स्टडी करनी है, ध्यान रखिएगा। फिर देखिए नॉर्मल एमसीक्यूज आ गए, ठीक। फिर एक डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चन आया, देखो यहाँ पर दे दिया है, कॉन्केव मिरर का दे दिया है, यहाँ पर रे डायग्राम दे दिया है। फिर यहाँ पे देखिए आप एंगल ऑफ इंसिडेंस दे दिया है एयर का, देखो रिफ्लेक्शन यहाँ पे कुछ दिखाया गया है, ठीक है। ग्लास स्लैब दे दिया तो रिफ्लेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर हो गया, डेविएशन दिखा दिया है यहाँ पर, ठीक। इसी के बाद प्रिज्म से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, देखो यहाँ पर भी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हो गया है। अब देखो चौबीस क्वेश्चन हुए हैं, चौबीस क्वेश्चन में से एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, ठीक है। और अगर ग्राफ को, चलो ग्राफ को डायग्राम में नहीं मानते, चौबीस में से नौ क्वेश्चन डायग्रामेटिक बेस्ड हैं सेक्शन ए में, समझ रहे हैं आप। अब सेक्शन बी की तरफ आइए, सेक्शन बी में भी चौबीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें से कोई बीस इवेल्युएट करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन दे दिया है, ठीक। इसमें भी देखो ग्रा, ग्रा, फ्लो चार्ट दिखाने की कोशिश की है। यहाँ देखो फिर ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन आ गया एक और, ठीक है। यहाँ देखो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन, फिर से डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चन और एक्सपेरिमेंट पे आया है, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट की वैल्यू भाई खत्म नहीं होगी। फिर देखो टेबल बेस्ड क्वेश्चन आ गया। तो अपने आप माइंड को मेकअप करके चलना है जब इस तरह के एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक। अब देखिए फिर से एक्सपेरिमेंट बेस्ड डायग्रामेटिक क्वेश्चन आ गया। देखो डायग्राम की वैल्यू खत्म नहीं होगी, डायग्राम्स एंड एक्सपेरिमेंट्स इनकी वैल्यू हमेशा रहने वाली है, ये सीबीएसई बता रहा है। तो सैंपल पेपर है, कुछ लोग हालांकि सैंपल पेपर का भी सॉल्यूशन करके दे रहे हैं आपको। सैंपल पेपर के सॉल्यूशन में से एक क्वेश्चन नहीं आने वाला, टॉपिक जरूर आ सकता है, क्वेश्चन नहीं आएगा, इसका ध्यान रखना। एक भी क्वेश्चन सैंपल पेपर में से नहीं लगेगा। टॉपिक तो सीबीएसई देता ही है, तो उन टॉपिक को तो छू के सीबीएसई चले गई। ध्यान रखना जब अपनी तैयारी कर रहे हैं, ट्वेल्थ की वीडियो भी आएगी आदित्य तिवारी, डोंट वरी, ठीक है। ये वाली बना लूं, उसके थोड़ी देर बाद ट्वेल्थ की वीडियो आ जाएगी, ठीक। तो भैया यहाँ पे देखो एक्सपेरिमेंट्स और डायग्राम, इस पे बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है। अब यहां पर देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से शुरू हो गए हैं, ध्यान रखना क्वेश्चन नंबर थर्टी तक नॉर्मल क्वेश्चंस रहेंगे, नॉर्मल एमसीक्यूज है या तो डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चंस है, ठीक है, या एक्सपेरिमेंटल बेस्ड क्वेश्चन है या नॉर्मल एमसीक्यूज है। क्वेश्चन नंबर 31 से शुरू हो रहे हैं असर्शन और reason type question. Assertion reason type क्या होते हैं? इनमें भाई स्टेटमेंट दी होती है, एक, एक स्टेटमेंट दिया होता है, कथन दिया होता है जिसको असर्शन कहते हैं, और साथ ही में उसके लिए एक रीजन दिया गया था कि भाई इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो इसमें ऐसा बताना होता है कि अगर असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट हैं तो आप ऑप्शन ए चूज कर लीजिए, और कि और रीजन जो है उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। असर्शन और रीजन दोनों ट्रू हैं मगर असर्शन का रीजन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं होता तो बी ऑप्शन चूज करना है, थोड़ा दिमाग लगता है। असर्शन करेक्ट है और रीजन फॉल्स है, या असर्शन फॉल्स है या रीजन करेक्ट है, तब आपको ए बी सी डी इस तरीके से ऑप्शन चूज करना होता है। और इस तरीके से यहाँ पे आपको असर्शन और रीजन दिए गए हैं। ठीक, 31 से 35 तक आपको ये इस तरीके से दे दिया गया है। इसके बाद फिर टेबल, टेबल बेस्ड एमसीक्यूज आ गए हैं। Are you getting it? फिर से नॉर्मल एमसीक्यूज शुरू हुए और फिर देखो एक डायग्राम आ गया, फिर से रे डायग्राम आ गया। चैप्टर लाइट में से आपको ये रे डायग्राम यहां पर देखने को मिल गया फिर से। Then you will move further, फिर देखो आपको यहां पे फिर से एक डायग्राम देखने के लिए मिल गया है, रिफ्रैक्शन दिखाना शुरू कर दिया है यहां पर, ठीक है। Then फिर से रे डायग्राम, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे क्वेश्चन है नॉर्मल, फिर से रे डायग्राम पे आपको क्वेश्चन देखा, दिखा दिया सीबीएसई ने। Then 48 यानी सेक्शन बी खत्म हो रहा है, यहां पर एक टेबल बेस्ड क्वेश्चन आया है। तो देखो एक्सपेरिमेंट, डायग्राम्स एंड टेबल्स, इस फॉर्मेट में ज्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। गुड इवनिंग, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन सी में आ गए भाई हम, ठीक है। सेक्शन सी, इसमें आपको 12 क्वेश्चन दिए हैं और इसमें से आपको 10 अटेम्प्ट करने हैं। अब यहां पर ध्यान रखिएगा केसेस हैं, ये केस बेस्ड स्टडी है, case, case study based question है भाई, ठीक है। सेक्शन सी में आपको केस स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। केस स्टडी क्या होता है? एक आपको पैराग्राफ दे दिया, जैसे इंग्लिश के पेपर में भी पैराग्राफ आता था, हिंदी के पेपर में भी पैराग्राफ आता था, मगर ध्यान रखना इस पैराग्राफ में इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं है। ये पैराग्राफ आपको एक टॉपिक बताएगा कि ये इस उस टॉपिक से रिलेटेड बात हो रही है, और फिर आपको उस टॉपिक को ध्यान करके, सही सही फैक्ट ध्यान करके इन क्वेश्चंस का आंसर देना है, ठीक। अब यहां पे देखिए आप, एक केस स्टडी दे दी, the Indian, the New Indian Express में कुछ छपा था, अब वहां से सॉल्ट स्टोरी ली और सॉल्ट के ऊपर देखो क्वेश्चंस आ गए, ठीक है। इसके बाद एक और केस स्टडी आया है, देखो बायोलॉजी में से आ गया ये, ये सीबीएसई ने बुक में से ही उठाया है, सीधा सीधा पिक्चर देख के समझ में आ रहा होगा, ठीक है। केओएच यहाँ पे रखा हुआ है और बेल जार रख दिए हैं और क्या करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। फोटोसिंथेसिस हो रहा है, लाइट तो पड़ ही रही है, मगर यहाँ पे रेस्पिरेशन वाला कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश की गई है प्लांट में। अब उससे बेस देखो रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए यहाँ पर।
ठीक है, फोटोसिंथेसिस, KOH क्या एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करेगा, और वो सारे रिलेटेड क्वेश्चन आ गए। फिर से एक केस स्टडी आ गई, नूर एक यंग स्टूडेंट है, अब देखो इसमें रे डायग्राम बना के दे दिया फिर साथ में, और फिर से इस तरीके से क्वेश्चंस आ गए हैं। ठीक, अब ये जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं ये विजुअल, विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए हैं। यहां पर वीआई लिखा है ना, वीआई का मतलब है विजुअली इंपेयर्ड। ये आपको नहीं करना है, आपको 60 क्वेश्चंस तक करना था। ठीक है, आपको कितने क्वेश्चन आ रहे थे? पहले सेक्शन में 24, दूसरे सेक्शन में 24, तीसरे सेक्शन में 12, तो टोटल हो जाते हैं 60 क्वेश्चन। आपको यहीं पर समाप्ति हो गई है, आपको इससे आगे अटेम्प्ट नहीं करना है, यहीं तक आपको अटेम्प्ट करके आना है। दूसरी बात, ठीक, पहले सेक्शन में से आपको 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, दूसरे में से 20 अटेम्प्ट करने हैं और तीसरे में से आपको 10 अटेम्प्ट करने हैं। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, शुरू के आपने, आपने 24 क्वेश्चन का ऑप्शन आपको दिया गया है, 24 में से अगर आपने 24 के 24 कर दिए तो शुरू के जो 20 क्वेश्चन है उसको ही काउंट करेगा सीबीएसई। ऐसे ही दूसरे सेक्शन में भी 24 क्वेश्चन का है ऑप्शन, तो 24 में से अगर आपने 24 के 24 कर दिए तो शुरू के 20 उनका रिजल्ट कुछ भी हो, चाहे सारे गलत हो चाहे सारे सही हो, उनमें बीच में से कोई भी गलत हो, चाहे उन 20 के बाद बाकी के 4 क्वेश्चंस बिल्कुल ठीक हो, उनको काउंट नहीं किया जाएगा। तो सिर्फ जितना कहा गया है उतना ही करके आना, जितने ऑप-, जितने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए कहा गया है उतने ही अटेम्प्ट करने हैं। ऐसे ही जहां पर 12 क्वेश्चन दिए केस स्टडी में, वहां पे कोई भी 10 क्वेश्चंस के आपको आंसर्स देने हैं। ठीक है, इसकी फिर आंसर की भी सीबीएसई ने दी है। इसको अगर आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना चाहते हो तो सॉल्व कर सकते हो और इसके आंसर्स को आप यहां से मैच कर सकते हो। ठीक है, तो मैंने अभी इसको स्टडी नहीं किया और कभी-कभी इसमें भी एरर आ जाता है सीबीएसई की तरफ से, ह्यूमन एरर होने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, तो मैं इसको सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूं क्योंकि मैं जानता हूं सीबीएसई ने सिर्फ ये सैंपल पेपर दिया और सैंपल पेपर का मतलब होता है बच्चों को यह बताना कि भैया, भैया पेपर जो है आपका इस तरीके से आएगा, इस पैटर्न पे आएगा, मगर यही क्वेश्चंस नहीं आएंगे। आदित्य हैकर पूछ रहे हैं सर 50 मार्क्स का एग्जाम होगा, आई थिंक 40 का बताया था स्टार्टिंग में एंड 10 मार्क्स के अलग से होंगे। नहीं बेटा, देखो यहां पर 20 20 40 और 50 हो गया ना। ठीक है, मार्किंग स्कीम में इन्होंने अभी सीबीएसई बहुत ही स्मार्ट हो रही है, ठीक है, मार्किंग स्कीम बताने की कोशिश नहीं कर रही है, पर देखो 40 मार्क्स का होने से रहा अभी। ठीक है, ये होगा आई थिंक 35 मार्क्स का पेपर होना चाहिए मेरे हिसाब से। ठीक, आपका नहीं नहीं 40 मार्क्स का ही होगा, सॉरी।
हाँ, 40 मार्क्स का पेपर होना चाहिए, 40 एंड 40, टर्म 1 और टर्म 2 40 40 हो जाएगा और 10 मार्क्स 10 मार्क्स आपके इंटरनल असेसमेंट के हो जाएंगे। ठीक है, 40 मार्क्स का पेपर होना चाहिए, 60 क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो यहां देखिए किस हिसाब से सीबीएसई इसको करेगा, लेट्स सी। ठीक है, हो सकता है इसमें भी कोई फॉर्मूला लगाएगा, 60 मार्क्स का पेपर करा के उसमें अगर फॉर्मूला लगा देता है तो वो भी देखने वाली बात है। हालांकि हमें टोटल 50 क्वेश्चंस करने हैं। यहाँ पर अगर, अगर क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने हैं भाई, तो मेरे हिसाब से हमें 50 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि पहले सेक्शन में 20, दूसरे सेक्शन में 20 और तीसरे सेक्शन में 10। ठीक, तो 50 क्वेश्चंस यहाँ अटेम्प्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो हो सकता है 50 मार्क्स का भी आए और बाद में सीबीएसई उसमें फॉर्मूला लगाए। ठीक, अभी सीबीएसई ने भेजा है, थोड़ी जल्दबाजी मुझे लगा क्योंकि यहाँ पर मार्क्स कहीं पर मेंशन सीबीएसई ने नहीं किए हैं, इसलिए मैं इस पे वीडियो बनाना नहीं चाह रहा था, पर बच्चों के मेरे पास मैसेजेस आने शुरू हो गए कि सर सीबीएसई ने भेज दिया है पेपर, सैंपल पेपर, वो समझा दीजिए। तो सैंपल पेपर भाई मैंने तुमको समझा दिया। यहाँ पर आप देखोगे तो सीबीएसई ने बस ये लिखा ऑल क्वेश्चंस कैरी इक्वल मार्क्स, कहीं पर भी मार्क्स का जिक्र नहीं किया गया है। एक सिर्फ ये सैंपल पेपर देके समझाने की कोशिश की गई है कि बच्चे अपनी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि मार्केट में भी बहुत सारे सैंपल पेपर अवेलेबल हो गए थे। ठीक है, तो चलिए, आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पे नए हो तो भैया सब्सक्राइब करना नहीं भूलना आपके अपने चैनल सॉर्ट इंडिया को। इस वीडियो को जो भी लोग देख रहे हैं प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा कि सभी बच्चों पर एक सही जानकारी पहुंच सके। चलिए मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लाइव सेशन में। नेक्स्ट लाइव सेशन होने वाला है class 12 के बायोलॉजी का। चलिए, thank you so much for joining, bye bye, take care.